रायसेन begumganj से हमारे संवाददाता Sharad Sharma की स्पेशल रिपोर्ट। मैं हमेशा आपके साथ हूं, सिलवानी विधानसभा के विधायक ने कहा और ग्रामीणों का किया आभार। रविवार को सिलवानी विधानसभा विधायक देवेंद्र पटेल ने begumganj तहसील के दर्जनों ग्रामों का दौरा किया और ग्रामीणों से मिलकर उनका आभार व्यक्त किया एवं उनकी समस्याओं को सुनकर निराकरण भी किया। क्षेत्रीय विधायक देवेंद्र पटेल अपने साथियों सहित तहसील के ग्राम कीरतपुर, लखनपुर, जमुनिया, चौखा, बखत सिंह, घाना खुर्द, बारह, धौलपुर, जरुआ आदि ग्रामों में पहुंचे, जहां ग्रामीणों ने विधायक का हार फूल माला से स्वागत किया। ग्राम गोरखा में श्याम सुंदर व्यास के नेतृत्व में सैकड़ों ग्रामवासियों ने विधायक का भव्य स्वागत किया। विधायक श्री पटेल ने सभी को धन्यवाद देते हुए कहा, आप सभी ने जो विश्वास जताया है और साथ दिया है उसका मैं बहुत बहुत आभारी हूं। मैं आपका विश्वास कभी टूटने नहीं दूंगा, कभी डगमगाने नहीं दूंगा। आपके ग्रामों में नल जल नहीं है, स्वास्थ्य सुविधाएं नहीं है, वह जल्द ही उपलब्ध कराएंगे। गांव में कोई भी समस्या हो, कोई भी परेशानी हो, कोई भी दुख हो तो मुझे बताएं और मैं उसको दूर करने का प्रयास करूंगा। ग्रामीणों को आवास नहीं मिली और किसानों की फसलें बेमौसम से खराब हो गई हैं, जिसकी शासन से मुआवजा दिलाने की बात कही है। पानी की समस्या हल करने के लिए तालाब के निर्माण कराने की भी बात कही है। किसानों को फसल सिंचाई के लिए सिंचाई योजना का कार्य कराने की भी योजना बनाएंगे। साथ ही विधायक ने कहा है कि हमारी सरकार नहीं है, लेकिन मैं मुख्यमंत्री से मिलकर आपके गांव और आपके क्षेत्र की हर समस्याओं का निराकरण कराएंगे और क्षेत्र में विकास के हर संभव प्रयास करूंगा। इस दौरान समस्त ग्रामों के लोगों के द्वारा विभिन्न समस्याओं को लेकर विधायक से बात की, जिस पर उन्होंने तत्काल समस्याओं का निराकरण किया। इस दौरान सैकड़ों लोग शामिल थे। रायसेन begumganj से हमारे संवाददाता Sharad Sharma की स्पेशल रिपोर्ट।